हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, abstract algebra का लेक्चर नंबर नाइन है ये। इससे पहले लेक्चर नंबर एट तक हमने ग्रुप ग्रुप की definition, solved example, sub group, sub group की definition, solved example, normal group और साथ में हमने साइक्लिक ग्रुप की डेफिनेशन, solved एग्जांपल और कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़, बहुत सारी थ्योरम्स हम पढ़ चुके हैं। ये क्वेश्चन, ये लेक्चर नंबर नाइन में भी हम कुछ साइक्लिक ग्रुप के ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस पढ़ेंगे। ये हमारे पास, if G is a finite cyclic group of order n, then the number of distinct subgroup of G is the number of distinct divisor of n and there is a unique subgroup of G of any given order. तो बेसिकली फ्रेंड्स, ये थ्योरम हमारे पास कह रही है कि जी एक हमारे पास फाइनाइट साइक्लिक ग्रुप है, देन उसमें हमारे पास नंबर ऑफ सब ग्रुप जो होगा, डिस्टिंक्ट सब ग्रुप ऑफ जी जो होगा, वो हमारे पास एन के कितने डिविजर्स हैं उन, उन उनके इक्वल नंबर ऑफ सब ग्रुप होगा। And there exist a unique sub group of G of any given order. अगर कोई हमारे पास एक ऑर्डर दिया हुआ है तो उस ऑर्डर का हमारे पास एक यूनिक सब ग्रुप होगा। इसको हम सिंपली एक प्रॉब्लम की हेल्प से देखते हैं। Consider the cyclic group. Cyclic group जो है वो है हमारे पास जेड थर्टी। जेड थर्टी एक साइक्लिक ग्रुप है जिसमें हमारे पास एलिमेंट क्या है, zero one two dot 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 और ये ट्वेंटी नाइन तक एलिमेंट है फ्रेंड्स। ये एलिमेंट है। उस कंडीशन में under the addition modulo thirty और जो सम है वो है हमारे पास addition modulo thirty and as thirty is thirty has eight divisor. Thirty के जो हैं वो एट डिविजर हैं। वो डिविजर कौन कौन से हैं, one two three five six ten fifteen and thirty. इसके अलावा इनका कोई भी डिवीजर नहीं है। तो ये हमारे पास इनके लिए हर एक के लिए एक सब ग्रुप बन जाएगा। विल हैव सब ग्रुप जो होंगे वो क्या होंगे, एक तो वन से जनरेट होगा, वन से जनरेट जो सब ग्रुप होगा वो जेड थर्टी होगा, जीरो वन टू। टू से जनरेट जो सब ग्रुप होगा वो होगा zero two four twenty eight तक, थ्री से zero three six twenty seven तक और प्लस मॉड्यूल थर्टी जो है, मॉड्यूल एडिशन मॉड्यूल थर्टी जो है वो इनके साथ ऑपरेशन होगा। इस तरह से फाइव से जो होगा जीरो फाइव टेन, इसी तरह सिक्स से जो होगा वो होगा zero six twelve twenty four तक, टेन से जो होगा जीरो टेन ट्वेंटी, फिफ्टीन से होगा जीरो फिफ्टीन एंड थर्टी से होगा जीरो। अब हमारे पास टोटल नंबर ऑफ डिविजर्स कैसे निकालते हैं किसी भी एलिमेंट के, टोटल नंबर ऑफ डिविजर्स कितने होंगे, तो ये निकालने के लिए total number of divisors let अगर एन बराबर एन को हम लिख सकते हैं P one alpha one P two alpha two dot dot P N alpha N की फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर हम एन को इस फॉर्म में लिख सकते हैं then total number of divisors जो होता है वो होता है alpha one plus one alpha two plus one dot dot alpha N plus one. Suppose कि हम थर्टी के नंबर ऑफ डिविजर्स निकाल रहे हैं जो कि हमारे पास यहाँ पर है, थर्टी के हमारे पास ये डिविजर्स हैं, ये हम निकाल रहे हैं। तो थर्टी के डिविजर्स थर्टी को किस फॉर्म में लिख सकते हैं, two dot three dot five, यहीं इसको लिख सकते हैं टू की पावर वन, थ्री की पावर वन, फाइव की पावर वन, यानी अल्फा वन बराबर वन, अल्फा टू बराबर वन, अल्फा थ्री बराबर वन। तो ये हो गया नंबर ऑफ डिवीजर क्या हो गया, अल्फा वन प्लस वन, यानी alpha one plus one, alpha two plus one, alpha three plus one, यानी one plus one, one plus one और वन प्लस वन, यानी two dot two dot two बराबर एट। तो यहाँ से हम देख भी सकते हैं इसके डिवीजर जो है one two three four five six seven eight, total eight number of divisors यहाँ पे है। तो इस तरह से नंबर ऑफ डिवीजर्स हम इजीली निकाल सकते हैं। अब फ्रेंड्स हमारे पास नेक्स्ट प्रॉब्लम है, let G be a cyclic group of order N and suppose D divides N. G जो है वो साइक्लिक ग्रुप है ऑर्डर एन का, और सपोज किया कि हमने डी जो है एक एलिमेंट है जो कि डिवाइड कर रहा है एन को। Then हमें शो करना है कि एक्स पावर डी बराबर ई जो है हैज एग्जैक्टली डी सॉल्यूशन, उसके एग्जैक्टली डी सॉल्यूशंस होंगे। तो इसको सॉल्यूशन देखते हैं। लेट जी बराबर ए, ए से कोई जनरेट ग्रुप है, देन ऑर्डर ऑफ जी बराबर ऑर्डर ऑफ ए बराबर N. Since D divide N, D जो है वो डिवाइड एन कर रहा है, तो there exist a unique sub group of H, क्योंकि हम पहले पढ़ चुके हैं अगर डी जो है कोई नंबर एन को डिवाइड कर रहा होता है साइक्लिक ग्रुप में तो हमारे पास एक यूनिक सब ग्रुप मिल जाता है एच जो कि विद ऑर्डर डी होता है। लेट एच बराबर एक बी एक ऐसा सब ग्रुप मिल गया हमारे पास जिसका ऑर्डर जो है वो है D. Then order of H बराबर ऑर्डर ऑफ बी बराबर डी होगा। तो एच को क्या किस फॉर्म में लिख सकते हैं, B, B two dot dot B की पावर डी माइनस वन और बी की पावर डी बराबर ई। अब ये हो गया हमारे पास। If B I belongs to H and B I कोई एलिमेंट है इसका belongs to H be any element, then B I की पावर डी बराबर क्या होगा हमारे पास, बी आई की पावर डी को क्या लिख सकते हैं, बी डी की पावर आई जो कि ई के इक्वल होगा। Thus every element of H, इसका एवरी एलिमेंट जो है एच का वो एक सॉल्यूशन है एक्स पावर डी बराबर ई का, which gives D distinct solution of G, यानी जी के जो है वो डी डिस्टिंक्ट सॉल्यूशन है। अब हमने क्या है, now let C belongs to G, C कोई जी का एलिमेंट है, be any solution of x power D of E, यानी जी का कोई एलिमेंट है वो एक सॉल्यूशन है, सी जो है वो इस तरह से सॉल्यूशन है इसका, तो सी की पावर डी बराबर ई होगा। अब हमें शो करना है कि सी जो एलिमेंट है जो हम जी से लिया है वो बेसिकली एच का भी एलिमेंट है। अगर ये शो कर देंगे तो हम कहेंगे कि जो इसके जो डिस्टिंक्ट एलिमेंट वो डी ही एलिमेंट थे। तो यहाँ से हो गए सी, सी की पावर डी बराबर ई, तो ऑर्डर ऑफ सी जो है वो डिवाइड करेगा डी को। इफ ऑर्डर ऑफ सी बराबर एम, सपोज कर लिया ऑर्डर ऑफ सी बराबर एम है, देन एम जो है वो डिवाइड कर रहा है डी को। And thus there exist a sub group K of H such that order of K बराबर जो है वो एम होगा। Since K is a unique of order M, जो के जो होगा वो यूनिक होगा ऑर्डर ऑफ एम का, तो यहाँ से हम कैसे कह सकते हैं सी जो है वो उसका ऑर्डर जो है वो भी एम होगा। हेंस जो के जो है वो जनरेटेड बाई सी होगा, तो के जो है वो जनरेटेड बाई सी होगा और C is subset of H as K is subset of H, and also C जो है वो बिलोंग्स टू एच कर रहा है।
C belongs to H करा है and thus any solution of x की पावर डी बराबर ई इज़ इन एच। तो यहाँ से हो गया कि हमारे पास चूँकि सी जो था वो सबसेट ऑफ एच हो गया था, तो सी बिलोंग्स टू एच हो गया था हमारे पास। तो यहाँ से हम कह सकते हैं जो एलिमेंट थे एच के, वो जो हमने एक्स जो सी लिया था जी का, वो बेसिकली एच का ही एलिमेंट, तो एक्स पावर डी के में जो होंगे टोटल डी ही डिस्टिंक्ट सॉल्यूशन होंगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट थ्योरम है, a group G of prime order must be cyclic and every element of G other than identity can be taken as a generator. यानी कोई एक ग्रुप है हमारे पास जिसका ऑर्डर प्राइम पी है, यानी कोई प्राइम नंबर का एक, एक ग्रुप है, उस कंडीशन में ग्रुप का हर एलिमेंट जो होगा वो उसका जनरेटर होगा ई के अलावा। तो ये हो गया हमारे पास प्रूव करना, लेट ऑर्डर ऑफ जी बराबर पी जो है एक प्राइम नंबर है, take a belongs to G जो लिया ले लिया हमने जो कि ई के इक्वल नहीं है, एंड लेट एच बराबर ए की पावर एन, एन जो है एक इंटीजर है, then H is cyclic group of G. तो क्योंकि ए की पावर एन जो है हर किसी के लिए एक साइक्लिक ग्रुप होगा, तो ऑर्डर ऑफ एच जो है वो डिवाइड करेगा ऑर्डर ऑफ जी को, या ऑर्डर ऑफ एच बराबर क्या हो सकता है, क्योंकि हमने पहले ही क्या देखा था कि अगर एच का कोई जी का कोई एक सब ग्रुप है तो वो भी एक साइ मतलब साइक्लिक ग्रुप का सब ग्रुप जो होता है साइक्लिक ग्रुप होता है, ये हमने प्रीवियस थ्योरम में पढ़ लिया था। तो वहाँ से हमारे पास ये हो गया कि एच जो है वो भी एक साइक्लिक ग्रुप है जी का, तो ऑर्डर ऑफ एच डिवाइड करेगा ऑर्डर ऑफ जी को। तो order of H but order of G क्या है, वो प्राइम नंबर है, तो ऑर्डर ऑफ एच क्या हो सकता है, या तो वन हो सकता है या पी हो सकता है, क्योंकि प्राइम नंबर को डिवाइड करने वाला एलिमेंट जो होता है या तो वन होता है या खुद वो एलिमेंट होता है, तो वन और P. But order of one ये जी एच जो है वो वन नहीं हो सकता, क्योंकि हमने पहले ही लिया है कि एच जो एच जो है उसमें एक एलिमेंट है ए बिलोंग्स टू जी जो है वो ई के इक्वल नहीं है, यानी कि एच में कुछ एक एक्स्ट्रा एलिमेंट है ई के अलावा। तो order of H not equal to E as A belongs to H. तो यहाँ से हम कह सकते हैं ऑर्डर ऑफ एच बराबर पी। तो ऑर्डर ऑफ एच जो हमने एक सब ग्रुप लिया था वो पी है, और जो कि जो कि जी, जी का भी जो ऑर्डर था वो भी पी था, एच का भी ऑर्डर है वो पी है, यानी कि एच बराबर जी है। उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास, a group G of prime order can not have any non trivial sub group. ये है हमारे पास कोई हमारे पास एक ग्रुप है जिसका ऑर्डर जो है वो प्राइम है, तो उस कंडीशन में उसका कोई भी नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप नहीं हो सकता, यानी ऐसा ग्रुप सब ग्रुप नहीं हो सकता जिसका ऑर्डर जो है वो वन और पी के अलावा हो, यानी वन और ऑर्डर ऑफ जी के अलावा कुछ और ऑर्डर हो, ऐसा सब ग्रुप नहीं मिलेगा। तो इसको देखते हैं, if H is a sub group of G then order of H divide order of G. तो ऑर्डर ऑफ एच डिवाइड करेगा ऑर्डर ऑफ जी, तो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करने वाले एलिमेंट क्या होते हैं, वन और पी। तो एच का ऑर्डर एच बराबर क्या हो सकता है, या तो एक एलिमेंट यानी ई एलिमेंट हो सकता है या एच बराबर जी हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास, A group of finite composite order has at least one non trivial sub group, यानी एक ऑर्डर, ऑर्डर है हमारे, एक ग्रुप है हमारे पास जिसका ऑर्डर जो है वो एक कंपोजिट नंबर है, यानी कि वो प्राइम नंबर नहीं है। तो उस कंडीशन में ये कह रहा है कि उसके पास कम से कम एटलीस्ट वन जो होगा एक नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप मिल ही जाएगा। तो ये हमारे पास लेट ऑर्डर ऑफ जी बराबर एन, और ये कंपोजिट नंबर है तो दो नंबर्स के मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिख सकते हैं इसको, आर डॉट एस की फॉर्म में लिख दिया, where one less than R और एस लेस देन एन, जो आर और एस की वैल्यू जो है वो वन और एन के बीच में लाई कर रही है। Since N greater than one there exist E not equal to A, चूँकि हमने एन जो है वो ग्रेटर देन वन लिया है तो यहाँ पे एक एलिमेंट मिल जाएगा ए बिलोंग्स टू जी जो कि ई के इक्वल नहीं होगा। कंसीडर ए आर एक एलिमेंट हमने कंसीडर कर लिया। जब केस फर्स्ट अगर ए की, ए की पावर आर बराबर ई हो, ए की पावर आर बराबर ई हो, देन उस कंडीशन में order A less than equal to R होगा। अगर ए की पावर आर बराबर ई होगा तो उस कंडीशन में ऑर्डर ऑफ ए जो होगा वो या तो आर होगा या लेस देन आर होगा। लेट ऑर्डर ऑफ ए बराबर हमने ले लिया के नंबर है वो इसका एलिमेंट है। Then one less than K less than R less than N, K की वैल्यू जो होगी वो डेफिनेटली आर से कम होगी। एज के जो ग्रेटर देन वन और ए के इक्वल नहीं है तो उस कंडीशन में एच बराबर A A square dot dot A की पावर के बराबर ई हो जाएगा, क्योंकि यहीं तक के एलिमेंट्स के लिए हमारे पास वो हो जाएगा। Then H is a non empty finite subset, तो एच जो है वो नॉन एम्प्टी फाइनाइट सबसेट है ऑफ जी का। और अगर हम इसमें देखें क्लोजर प्रॉपर्टीज, क्योंकि ए डॉट ए स्क्वायर करेंगे तो ए क्यूब आएगा और इसमें साइक्लिक ग्रुप है एक तरह से, तो इसमें भी एक क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करेगी, क्योंकि अगर सपोज दो नंबर्स का मल्टीप्लाई करने पे के से बड़ा कुछ एम नंबर आ जाता तो उसको एम को क्या लिख सकते थे, N Q plus N sorry N Q K Q plus R, तो उससे हम वहाँ पे ए एम की जगह ए के क्यू प्लस आर से चेंज करके ए इसको लिख ले देते हैं हम के क्यू डॉट ए की पावर आर, और यहाँ से हो जाता है हमारे पास ए, और ये हो जाता है के की पावर क्यू डॉट ए की पावर आर, यानी ए की पावर आर बराबर हो जाता है। और आर जो है वो जीरो से और हम के से के से छोटा और वन से बड़ा लेते हैं, ये तो यहाँ से ये इम्प्लाई कर देता है कि आर जो है वो जीरो होगा। तो इस तरह से हम शो कर कर देते हैं कि ये हमारे पास ये क्लोज भी है, और इस कंडीशन में हम कह सकते हैं कि ये जो अंडर मल्टीप्लिकेशन क्लोज तो है, ये क्लोज है। तो स्टार्टिंग में जब हमने पढ़ा था तो पढ़ा था कि अगर एच जो है एक सब ग्रुप है और वो क्लोज है अंडर मल्टीप्लिकेशन, तो उस कंडीशन में वो सब ग्रुप होता है किसी ग्रुप जी का। केस सेकंड जो है वो है हमारे पास ए की power R not equal to E. अगर ए की power R not equal to E है देन उस कंडीशन में ए की पावर आर की पावर एस बराबर क्या होगा, वो होगा ए की power R dot S, but R dot S बराबर क्या है एन, तो ये हो गया हमारे पास ई।
तो ऑर्डर ऑफ ए की पावर are जो है वो less than equal to S होगा। और let order of A R बराबर टी, हमने ले लिया ऑर्डर ऑफ ए आर बराबर क्या है, टी है। तो उस कंडीशन में हमारे पास one less than T less than S less than N. If we take K बराबर, हमने के को एक सेट ले लिया कि जिसमें ए आर ए की power two R dot dot A की पावर टी आर बराबर ई जो है वो इस तरह के एलिमेंट्स हैं। तो उस कंडीशन में भी हम देख सकते हैं ये जो के है वो एक नॉन एम्प्टी सबसेट है ऑफ जी का और साथ ही मल्टीप्लिकेशन के अंदर क्लोज है। तो इस कंडीशन में कहेंगे जी जो है वो सब ग्रुप है having element less than N. उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम है हमारे पास, if G is a group having no non trivial sub group then G must be finite having prime order. ये हो गया हमारे पास, अगर जी जो है वो ग्रुप है having no non trivial sub group, उससे कोई भी नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप नहीं है, then G must have be finite having prime order, यानी जी जो होगा वो फाइनाइट होगा और उसका ऑर्डर जो होगा एक प्राइम नंबर होगा। तो इसके लिए सपोज, पहले से हमने सपोज कर लिया कि जी जो है वो इनफाइनाइट है, तो अब जी इनफाइनाइट है, then we can say that A belongs to G such that A not equal to G कोई एक ऐसा एलिमेंट होगा जो कि उसका एक जनरेटर होगा। लेट एच बराबर A, then H is a cyclic group, क्योंकि हमारे पास क्या है, जी जो है वो ग्रुप है having non trivial sub group, but यहाँ पे हमने क्या किया, जी जो है वो इनफाइनाइट ग्रुप है और एच को हमने ऐसे एलिमेंट ले लिया ए डॉट ए, ए, ए की पावर टू, ए की पावर थ्री डॉट डॉट ए की पावर एन, जो एच जो है वो साइक्लिक ग्रुप होगा। And H not equal to C, H not equal to C, but G has no non trivial sub group. लेकिन दिया क्या हुआ है हमारे पास, जी का जो है कोई नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप नहीं है, तो यहाँ से हो गया हमारे पास एच जो होगा वो बेसिकली जी के बराबर ही होगा, तो हम जी को लिख सकते हैं हम ए की करस्पॉन्डिंग। हमने बेसिकली पहले जी में माना कि जी में एक नो एक साइक्लिक सब ग्रुप है, बट हमने यहाँ से कर लिया कि जी के जी जो है वो बेसिकली एक साइक्लिक सब ग्रुप ही है। अब consider now to sub group, अब दो सब ग्रुप को कंसिडर कर लिया के बराबर ए स्क्वायर, ये एक सब ग्रुप है, दूसरा sub group, then A does not belongs to A square. Now क्योंकि ए जो है अगर बिलोंग्स टू करेगा तो उस कंडीशन में हमारे पास if A belongs to A square तो किसी ए के लिए ये हो जाएगा ए की पावर टू टी, यानी कोई टू की फॉर्म में ही, क्योंकि ए स्क्वायर इसको जनरेट ले लेके चल रहे हैं, तो ऑर्डर ऑफ ए बराबर बेसिकली क्योंकि ए की पावर टू टी अगर हम दोनों तरफ ए इनवर्स का मल्टीप्लाई करते हैं, ए इनवर्स डॉट ए बराबर ए की power two T mine dot A inverse, तो ये हो गया ए की power two T minus one बराबर ई, तो यानी ऑर्डर ऑफ ए बराबर two T minus one, but order of ये क्या क्या है, बट अगर ऑर्डर ऑफ ए बराबर टू टी माइनस वन है तो उस कंडीशन में एच हमारे पास एक ट्रिवियल सब ग्रुप हो जाएगा। ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट हो जाएगा जो कि ट्रू नहीं है, तो इसे कह सकते हैं जो ए जो है वो does not belongs to A square. Again A square not equal to E, ये हमारे पास ए स्क्वायर से जनरेटर जो equal to not equal to E होगा, क्योंकि अगर ये इक्वल है ई के तो ऑर्डर ऑफ ए फिर से फाइनाइट हो जाएगा, बट ऑर्डर ऑफ ए जो है वो फाइनाइट नहीं है, हमने फाइनाइट इनफाइनाइट लेके चले हैं। Thus A square is a non trivial sub group of G, तो यहाँ से ए स्क्वायर भी जो है वो उसका नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप हो गया जी का, लेकिन ये भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारे पास दिया हुआ है कि जी जो है वो उसकी कोई no non non trivial sub group है ही नहीं, तो हम कह सकते हैं ऑर्डर जी ऑफ जो है वो can not be infinite, यानी ऑर्डर ऑफ जी जो है वो फाइनाइट इनफाइनाइट नहीं हो सकता, वो फाइनाइट होगा। जब ये ऑर्डर ऑफ जी फाइनाइट होगा तो उस कंडीशन में फ्रेंड्स हमारे पास जो हमने अभी थ्योरम पढ़ी थी वो क्या थी, a group of finite composite order has at least one non trivial sub group. और इससे पहले पढ़ी थी ये जो थ्योरम पढ़ी थी हमने, if G is a sub group having no non trivial sub group then G must be a finite having prime order. जो इस थ्योरम की कर, इस थ्योरम की हेल्प से हम कह सकते हैं कि जी जो है वो फाइनाइट है और उसका ऑर्डर जो है वो एक प्राइम है। तो इस थ्योरम की हेल्प से हम डायरेक्टली कह सकते हैं, जो कि हमने अभी पढ़ी थी। अब फ्रेंड्स हमारे पास नेक्स्ट है हमारे पास the only group which have no non trivial sub group are the cyclic group of prime order and the group G E. यानी कोई एक ग्रुप है और उसका ऑर्डर पी है तो उसके दो ही नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप होंगे या उसके दो सब ग्रुप होंगे ओनली, वो ई होगा और जी होगा। और साथ में ही ऐसा ग्रुप जिसके कोई भी नॉन ट्रिवियल सब ग्रुप नहीं है तो वो ग्रुप जो होगा वो साइक्लिक ग्रुप होगा। नेक्स्ट थ्योरम हमारे पास an infinite cyclic group has precisely two generator, यानी कोई इनफाइनाइट साइक्लिक ग्रुप है उसके एटलीस्ट टू जो, एटलीस्ट नहीं ओनली टू जो है वो जनरेटर्स होंगे। तो इसके लिए लेट जी बराबर A be an infinite cyclic group ले लिया हमने, जी बराबर ए जो है इनफाइनाइट साइक्लिक ग्रुप है। If A is the generator of G then A inverse is also generator, यानी कि अगर ए जो जनरेटर है तो उसके लिए हमारे पास उसका इनवर्स जो होता है वो भी एक जनरेटर होता है। तो उसके दो जनरेटर हमारे पास मिल चुके हैं, ए और ए इनवर्स के जनरेटर मिल चुके हैं। अब हमने सपोज किया कि बी जो एक एलिमेंट है वो भी एक इसका जनरेटर है, तो चूँकि जी जो है वो ए के द्वारा जनरेट किया हुआ है तो बी को हम ए की पावर एन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ये हमने ले लिया। Again as A belongs to G and B is a generator so we get A बराबर, क्योंकि ये दोनों एलिमेंट बी जी के ही हैं, ए और बी, तो ए बराबर बी की पावर एम किसी एम के लिए ये सेम होंगे फॉर सम इंटीजर एम, तो ये ए बराबर बी की पावर एम, तो बट बी की पावर एम क्या है, बी क्या है, ए की पावर एन, तो ए की पावर एन की पावर एम, या होगा ए की पावर ए बराबर ए की पावर एन डॉट एम, या हम कहें कि ए की पावर सॉरी ई बराबर ए की power n m minus one n, order of A बराबर क्या हो गया एन एम माइनस वन। तो बट ऑर्डर ऑफ ए बराबर क्या है, ऑर्डर ऑफ जी के बराबर है, बट ऑर्डर ऑफ जी जो है वो इनफाइनाइट है, तो ये तो पॉसिबल है ही नहीं, ये तो फाइन पॉसिबल है ही नहीं। तो ऑर्डर ऑफ जी बराबर order of A is infinite. So यहाँ पे ये कब पॉसिबल है, अगर n m n dot m minus one बराबर जीरो हो, ये तभी पॉसिबल है। तो ये क्वेश्चन तभी होल्ड करेगी। तो एन बराबर प्लस माइनस वन क्यों होगा, क्योंकि यहाँ से हमने एन बराबर वन अपॉन एम, क्योंकि एन और एम जो है दोनों ही इंटीजर है। अगर ये वन के अलावा कुछ हुआ है या एम की वैल्यू वन के अलावा कुछ हुई तो एन इंटीजर नॉन इंटीजर हो जाएगा, और इसी तरह एन की वैल्यू कुछ प्लस माइनस वन के अलावा हुई तो एम नॉन इंटीजर, इंटीजर हो जाएगा। तो एन की वैल्यू क्या होगी, प्लस माइनस वन ही होगी। तो यहाँ से कह सकते हैं हम बी बराबर ए और ए इनवर्स, क्योंकि बेसिकली ए एम, तो ए एम क्या होगा, या एम की वैल्यू वन है तो ये ए होगा, एम की वैल्यू वन माइनस वन है तो माइनस वन होगा, तो एम ए की पावर माइनस वन होगा। तो एक यहाँ से हो गया बी की वैल्यू ए हो सकती है या माइनस वन हो सकती है। तो यही हमारे पास, हम पहले भी ये क्या कहा था कि हमने अगर दो ये जो एक जनरेटर तो ए और ए इनवर्स जनरेटर होंगे। अब बी दूसरा जब हम जनरेटर लेके चले थे तो बी भी या तो ए होगा या ए इनवर्स होगा। तो इस तरह से कह सकते हैं हम कि हम कोई इनफाइनाइट ग्रुप है तो उसके ओनली दो जनरेटर होंगे, वो भी ए और ए इनवर्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, how many generators a finite cyclic group would have. एक फाइनाइट साइक्लिक ग्रुप है उसके कितने जनरेटर्स हो सकते हैं। तो उसके लिए उसको जनरेटर्स निकालने के लिए हम फाई एन निकालते हैं। Phi, phi n basically Euler function होता है। आइलर फंक्शन को किस तरह से डिनोट करते हैं, अगर एन जो है वो पी की पावर, पी वन की पावर अल्फा वन, पी टू की power alpha two dot dot P K की पावर अल्फा के हो, तो उस कंडीशन में फाई एन जो होता है वो होता है n dot one minus one upon P one dot one minus one upon P two dot dot one upon one minus one upon P K. तो इस तरह से हम नंबर ऑफ जनरेटर्स निकाल सकते हैं। For example how many generator of thirty, thirty के कितने जनरेटर्स हैं, तो थर्टी के जनरेटर देखते हैं तो थर्टी को लिख सकते हैं two dot three dot five, तो ये हो गया हमारे पास P one P two P three, तो ये हो गया फाइव थर्टी बराबर thirty one minus one upon two one minus one upon three one minus one upon five. इसको सॉल्व किया तो एट आ गया। इस तरह से सिक्सटीन के हमारे पास एट आ जाएंगे, टेन के फोर आ जाएंगे। तो इस तरह से हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और important theorem, important definition of cyclic group की लेंगे। Thank you friends.